नमस्कार दोस्तों, सुगम ज्ञान चैनल में आपका स्वागत है और एक बार फिर मैं एक नए टॉपिक के साथ हाजिर हूँ। आज का हमारा जो वीडियो है वो विटामिन से संबंधित टॉप 50 प्रश्नों पर आधारित है। इससे पहले मैं एक वीडियो बना चुका हूँ जिसमें हम लोगों ने विटामिन के संबंधित जो तथ्य थे उनको डिस्कस किया था। उस अगर वीडियो को आपको देखना है तो वो वीडियो का लिंक आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इस वीडियो में हम लोग वही जो विटामिन टॉपिक है, जीव विज्ञान का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में कम से कम एक प्रश्न पूछ लिया जाता है, तो उसी संबंधित हम लगभग जो प्रश्न बन सकते हैं उन प्रश्नों को हमने बनाने की कोशिश की है और इसमें हम पूरा जो विटामिन टॉपिक है उसको कवर करने जा रहे हैं। तो आप वीडियो को अंत तक देखिए और अगर कोई आपका सुझाव या क्वेरी हो तो वो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम थोड़ा विटामिन के बारे में जान लेते हैं। विटामिन एक प्रकार का कार्बनिक यौगिक है जो कि शरीर में उपापचयी अभिक्रियाओं में उत्प्रेरकों की क्रियाओं का नियंत्रण करते हैं, परंतु ये शरीर के उपापचय में रासायनिक प्रतिक्रियाओं के नियम के लिए अत्यंत आवश्यक है। हमारे शरीर की कोशिकाओं द्वारा विटामिन्स का संश्लेषण नहीं हो सकता है और इसीलिए इनकी आपूर्ति विटामिन युक्त भोज्य पदार्थों के माध्यम से की जाती है। तो आइए आज का वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न देखते हैं, विटामिन की खोज किसने की? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है कैसिमर फंक। अधिकतर जो प्रश्न है उसके उत्तर में केवल फंक लिखा होता है, लेकिन इनका पूरा नाम कैसिमर फंक है। उन्होंने विटामिन की खोज की। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, कैसिमर फंक ने विटामिन की खोज किस वर्ष की थी? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है 1911। 1911 में विटामिन की खोज की गई। अगला प्रश्न देखते हैं, कैसिमर फंक ने विटामिनों की अवधारणा का पहली बार निरूपण कब किया? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है 1912 में। अगला प्रश्न देखते हैं, विटामिन के खोजकर्ता फंक किस देश के वैज्ञानिक थे? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है पोलैंड। कैसिमर फंक पोलैंड के वैज्ञानिक थे, उन्होंने विटामिन की खोज की थी। अगला प्रश्न देखते हैं, विटामिन्स को किस प्रकार के पदार्थ के रूप में जाना जाता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है रक्षात्मक पदार्थ।
Vitamins को रक्षात्मक पदार्थ के रूप में जाना जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, घुलनशीलता के आधार पर vitamins को कितने भागों में बांटा गया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दो भागों में, बी, यानी दो भागों में vitamins को बांटा गया है घुलनशीलता के आधार पर, एक जल में घुलनशील विटामिन और दूसरे वसा या कार्बनिक घोलकों या जो कार्बनिक विलायक हैं उनमें घुलनशील vitamins. आइए अगला प्रश्न देखते हैं, जल में घुलनशील विटामिन कौन-कौन से हैं? इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन बी व विटामिन सी। विटामिन बी और विटामिन सी जल में घुलनशील हैं। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, कार्बनिक घोलकों में घुलनशील विटामिन कौन-कौन से हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है vitamin A, D, E, K. Vitamin A, D, E और के कार्बनिक विलायकों में घुलनशील होते हैं। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा विटामिन नेत्र, त्वचा, हड्डी व हमारे शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूती प्रदान करता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन ए। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन बी 12। विटामिन बी 12 में कोबाल्ट पाया जाता है और कोबाल्ट एक खनिज लवण है जो कि विटामिन बी 12 का महत्वपूर्ण घटक है। यह विटामिन वृद्धि के लिए आवश्यक है। इसकी कमी से तंत्रिका तंत्र की कार्य की भी गड़बड़ा जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, किन vitamins का संश्लेषण हमारे शरीर में होता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन डी और विटामिन के। विटामिन डी और के का संश्लेषण हमारे शरीर में होता है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, किस विटामिन का संश्लेषण सूर्य के प्रकाश में उपस्थित पराबैंगनी किरणों द्वारा त्वचा के कोलेस्ट्रॉल यानी इर्गेस्ट्रॉल का द्वारा होता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन डी। यहां से निर्मित होकर यह रुधिर में मुक्त हो जाता है और इसके अतिरिक्त मक्खन, यकृत, वृक्क, अंडों की जर्दी से भी यह मिलता है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा विटामिन जीवाणुओं द्वारा हमारे कोलन में संश्लेषित होता है और वहां से उसका अवशोषण भी होता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन के।
आइए अगला प्रश्न देखते हैं। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है रेटिनॉल। विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है। अगला प्रश्न देखते हैं। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है थायमीन। इसे फंक ने चावल की छीलन से पृथक किया था, किंतु विशुद्ध रूप में इसे विलियम्स ने 1934 ईस्वी में पृथक किया था। तो विटामिन बी वन का जो रासायनिक नाम है वो थायमीन है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है राइबोफ्लेविन। विटामिन बी टू का रासायनिक नाम राइबोफ्लेविन है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है निकोटिनामाइड या नियासिन। बी थ्री का रासायनिक नाम निकोटिनामाइड या नियासिन होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है pantothenic acid. Vitamin B five का रासायनिक नाम पेंटोथेनिक एसिड है। अगला प्रश्न देखते हैं। विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है पायरिडॉक्सिन। बी सिक्स का रासायनिक नाम पायरिडॉक्सिन है। विटामिन बी सिक्स का नियमित सेवन देखे गए सपनों को याद रखने में सहायक होता है। ये एक रोचक तथ्य है कि विटामिन बी सिक्स का जो नियमित सेवन किया जाए तो देखे गए सपनों को याद रखने में ये सहायक होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है बायोटिन। विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम बायोटिन है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। विटामिन बी इलेवन का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है folic acid. Vitamin B eleven का रासायनिक नाम फॉलिक एसिड है।
अगला प्रश्न देखते हैं, विटामिन बी 12 का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है साइनोकोबालामिन। विटामिन बी 12 का रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है एस्कॉर्बिक एसिड। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है कैल्सीफेरॉल। विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल है। अगला प्रश्न देखते हैं, विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है टोकोफेरॉल। विटामिन ई का रासायनिक नाम टोकोफेरॉल है। अगला प्रश्न देखते हैं, विटामिन के का रासायनिक नाम क्या है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है फिलोक्विनोन। फिनोक्विनोन विटामिन के का रासायनिक नाम है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, रतौंधी संक्रमणों का खतरा जीरोफ्थैल्मिया रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन ए। विटामिन ए की कमी से मुख्यतः बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में, रतौंधी रोग होता है। रतौंधी रोग विटामिन ए की कमी से होते हैं और उसके अलावा संक्रमण का खतरा या जीरो फिथेल्मिया भी होता है। आइए अगला प्रश्न देखने से पहले थोड़ा और जान लेते हैं। विटामिन ए का कार्य दृष्टि रंगारोडोप्सिन यानी विजुअल पिगमेंट्स के संश्लेषण में भाग लेना होता है और मानव शरीर में यकृत में विटामिन ए की काफ़ी मात्रा संचित रहती है। विटामिन ए का मुख्य स्रोत गाजर होता है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन बी वन यानी थायमीन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। कभी-कभी प्रश्न में केवल विटामिन बी लिखा होता है तो वो भी आंसर ठीक होता है। विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है और स्पेशली कहा जाए तो विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, त्वचा का फटना, जीभ का फटना व आंख का लाल होना किस विटामिन की कमी से होता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है Vitamin B two, riboflavin. Vitamin B two की कमी से त्वचा का फटना, जीभ का फटना, आंख का लाल होना होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। पेलाग्रा यानी त्वचा दाद या फोर्डी सिंड्रोम किस विटामिन की कमी से होने वाला रोग है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है vitamin B three. Vitamin B three कमी से पेलाग्रा और फोर्डी सिंड्रोम नामक रोग होते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। बाल सफेद होना व मंदबुद्धि होना किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन बी फाइव। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। एनीमिया व त्वचा रोग किस विटामिन की कमी से होते हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन बी सिक्स। एनीमिया व त्वचा के रोग विटामिन बी सिक्स की कमी से होते हैं। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। बालों का गिरना, लकवा व शरीर में दर्द किस विटामिन की कमी से होते हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन बी सेवन। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। एनीमिया व पेचिस रोग किस विटामिन की कमी से होते हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है vitamin B eleven. Vitamin B eleven की कमी से एनीमिया और पेचिस रोग होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। एनीमिया व पांडु रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन बी ट्वेल्व। अगला प्रश्न देखते हैं। स्कर्वी रोग व मसूड़ों का फूलना किस विटामिन की कमी से होता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन सी। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग व मसूड़ों का फूलना आदि रोग होते हैं। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। बच्चों में रिकेट्स व वयस्कों में ऑस्टियोमेलेशिया रोग किस विटामिन की कमी के कारण होते हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन डी। विटामिन डी की कमी से रिकेट्स यानी सूखा रोग होता है और ये हड्डियों के रोग होते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। किस विटामिन की कमी से जनन शक्ति में कमी आती है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन ई। विटामिन ई की कमी से जनन शक्ति में कमी आती है। अगला प्रश्न देखते हैं। किस विटामिन की कमी से रक्त का थक्का ना बनने की समस्या उत्पन्न होती है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन के। विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का ना बनने की समस्या उत्पन्न होती है। रक्त का थक्का बनने के लिए ऊष्मा, थ्रोम्बिन, एड्रोनेलिन, कैल्शियम क्लोराइड और विटामिन के की आवश्यकता होती है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं।
मछली यकृत का तेल किस विटामिन का स्रोत है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन ए व विटामिन डी। मुख्यतः मछली यकृत का तेल विटामिन ए का मुख्य स्रोत होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। नींबू, संतरा, नारंगी व खट्टे पदार्थ किस विटामिन के स्रोत हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन सी। खट्टे फलों में जैसे नींबू, संतरा, नारंगी, इन सब में विटामिन सी पाया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। कौन सा विटामिन आंतों में भी उत्पन्न होता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन के। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अब तक कुल कितने प्रकार के विटामिन ज्ञात हो चुके हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है लगभग 20 प्रकार के। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। कौन सा विटामिन लौह अवशोषण में सहायक होता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन सी। अगला प्रश्न देखते हैं। किस विटामिन को रुधिर स्रावरोधी पदार्थ यानी एन, एंटी हेमरेजिक फैक्टर के नाम से भी जाना जाता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन के। अगला प्रश्न देखते हैं। किस विटामिन की कमी वाले व्यक्ति का ऑपरेशन आसानी से नहीं किया जा सकता? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन के, क्योंकि रोगी का अधिक रुधिर बह जाने का खतरा बना रहता है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। विटामिन मानव शरीर द्वारा संश्लेषित नहीं किए जा सकते, इसके अपवाद हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विटामिन डी और के। जो अधिकतर विटामिन है वो शरीर द्वारा संश्लेषित नहीं होते हैं, परंतु अपवाद स्वरूप विटामिन डी और के हमारा शरीर संश्लेषित कर लेता है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। जंतुओं को अधिकांश विटामिन भोजन से ही प्राप्त होते हैं क्योंकि इनका संश्लेषण होता है पादपों यानी प्लांट्स द्वारा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। विटामिन से कितने कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है कोई कैलोरी प्राप्त नहीं होती है, शून्य। विटामिन से कोई भी ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। विटामिन किस प्रकार के कार्बनिक पदार्थ हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है जटिल कार्बनिक यौगिक। कार विटामिन जो है वो जटिल कार्बनिक यौगिक हैं। तो ये थे आज के हमारे वीडियो के प्रश्न।
अगर आप इन प्रश्नों का पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं और Telegram Channel का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा हुआ है। विटामिन पर हमने एक थ्योरेटिकल क्लास भी दी है, उसका वीडियो का लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा हुआ है। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आभार। और अगर आपने अभी तक sugamgyan चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी दबा लीजिए और इससे अच्छे अच्छे वीडियोज़ हम जो अपलोड करेंगे उनकी जानकारी आप तक पहुंच सके। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।